दोस्तों आज का हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो है types of system in Hindi, ठीक है, System ke Prakar हिंदी में। दोस्तों आज हम इसी टॉपिक ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप System के जितने भी प्रकार है उन सारी चीजों के बारे में या उन सारे टाइप्स के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो आपको मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहना जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, मैं यादव पांडे, स्वागत है मेरे YouTube channel target with knowledge onlineclasses में। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के आज के हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम System के टाइप्स के बारे में बात करें तो इसको मुख्य रूप से 6 टाइप्स हैं, ठीक है, इसके मुख्य रूप से 6 प्रकार है, ठीक है। जो System के टाइप्स है इसमें मुख्य रूप से कितने प्रकार है, 6 प्रकार है। तो उन 6 प्रकार में कौन कौन से प्रकार है? पहला है फिजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट System. पहला System क्या है? Physical and abstract system. Second है दोस्तों open and closed system, open and closed system, ठीक है। इसी तरह से जो थर्ड System के टाइप्स है वो ये है adaptive and non adaptive system, ठीक है, adaptive and non adaptive system. चलिए दोस्तों नेक्स्ट System के टाइप्स के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट है ये है permanent and temporary system, permanent and temporary system. उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है नेचुरल एंड मैन्युफैक्चर्ड System, ठीक है, नेचुरल एंड मैन्युफैक्चर्ड System. और लास्ट में है दोस्तों डिटर्मिनिस्टिक एंड प्रोबेबिलिस्टिक System, ठीक है, डिटर्मिनिस्टिक एंड प्रोबेबिलिस्टिक System. इस प्रकार से दोस्तों जो System के टाइप्स है वो मुख्य रूप से 6 प्रकार के होते हैं। तो चलिए दोस्तों हम एक एक जो System के टाइप्स है उसको समझते हैं। पहला जो हमारा System का टाइप्स है क्या है, वो है फिजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट System, ठीक है, फिजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट System. तो चलिए हम पहला System के टाइप्स को समझते हैं। फिजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट System क्या होती है। दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं जो फिजिकल System है वो क्या होती है। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे एब्स्ट्रैक्ट System के बारे में। तो जो फिजिकल System होती है वहां नेचर टेंजिबल होता है, ठीक है, क्या होता है? Nature tangible. यहां पर जो टेंजिबल है इस शब्द का मतलब यह है कि जिसको हम छू सकते हैं या महसूस कर सकते हैं, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं? टेंजिबल। जो फिजिकल System होती है वो क्या होती है? एक प्रकार की नेचर टेंजिबल होती है। और टेंजिबल का मतलब होता है जिसको हम छू सकते हैं या महसूस कर सकते हैं। आसान शब्दों में कहें तो दोस्तों जिस System को हम छू सकते हैं या महसूस कर सकते हैं वो फिजिकल System के अंतर्गत आती है, ठीक है।
जिस System को हम छू सकते हैं या फिर हम उस System को महसूस कर सकते हैं वो फिजिकल System के अंतर्गत आती है। दोस्तों अगर हम फिजिकल System के बारे में बात करें, इसके टाइप्स के बारे में बात करें, तो ये मुख्य रूप से दो टाइप्स के होते हैं। पहला होता है डायनेमिक और सेकंड होता है स्टैटिक। ठीक है, डायनेमिक का मतलब होता है जो चेंज होते रहता है, ठीक है, और जो स्टैटिक होती है उसका मतलब होता है जो स्थिर रहती है। तो चेंज क्या होती है दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कंप्यूटर के अंदर जो प्रोग्राम होती है वो चेंज होते रहती है, ठीक है, आप उसे चेंज कर सकते हैं। तो किसके अंतर्गत आएगी? डायनेमिक के अंतर्गत आएगी। और इसी तरह से दोस्तों जो स्टैटिक होता है उसमें आप लोगों ने देखा होगा जो कुर्सी होती है, जो मेज होती है, ठीक है, या फिर जो टेबल होती है वो चेंज नहीं होती, ठीक है, वो किसके अंतर्गत आएगी? वो स्टैटिक के अंतर्गत आएगी। तो इस तरह से दोस्तों जो फिजिकल System है उसको मुख्य रूप से डिवाइड किया गया है। पहला क्या है? डायनेमिक, और सेकंड क्या है? स्टैटिक। ठीक है, पहला क्या है? पहला है डायनेमिक और सेकंड क्या है? स्टैटिक। ठीक है, डायनेमिक मतलब जो चेंज होते रहती है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कंप्यूटर के अंदर जो प्रोग्राम होती है वो क्या होती है, उसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको हम चेंज कर सकते हैं, या प्रोग्राम जो प्रोग्रामर होता है वो चाहे तो उसको एक नया प्रोग्राम भी लिख सकता है। ठीक है, तो ये किसके अंतर्गत आती है? डायनेमिक। और जो स्टैटिक होती है दोस्तों वो क्या होती है? स्थिर रहती है, उसमें किसी भी प्रकार की परिवर्तन नहीं होती। तो इस प्रकार के जो जिसमें परिवर्तन नहीं होती वो किसके अंतर्गत आती है? स्टैटिक के अंतर्गत आती है। ठीक है, तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि फिजिकल System क्या होती है। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं एब्स्ट्रैक्ट System के बारे में। एब्स्ट्रैक्ट System क्या होती है? एब्स्ट्रैक्ट System वहां होती है दोस्तों जिसको हम ना ही टच कर सकते हैं और ना ही महसूस कर सकते हैं। ये डायरेक्ट कंसेप्ट पर आधारित होता है। किस पर आधारित होता है? कंसेप्ट पर आधारित होता है। ठीक है, कंसेप्ट पर। एब्स्ट्रैक्ट System वहां होती है जिसको हम ना तो टच कर सकते हैं और ना ही महसूस कर सकते हैं। ये डायरेक्ट कंसेप्ट पर आधारित होती है। जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा गणित का फार्मूला, ठीक है, गणित का फार्मूला ये किस पर आधारित होती है? कंसेप्ट पर आधारित होती है। ठीक है, इसलिए ये किसके अंतर्गत आती है? एब्स्ट्रैक्ट System के अंतर्गत आती है। ठीक है, ये तो हो गई दोस्तों फिजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट System क्या है इसके बारे में। चले दोस्तों नेक्स्ट System के बारे में बात कर लेते हैं। हमारा जो नेक्स्ट System है वो है open and closed system. Open and closed system क्या होती है, चलिए इसको हम विस्तार पूर्वक समझते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों जो ओपन System वो क्या होती है। जो ओपन System होती है दोस्तों वो क्या होती है, ये ओपन System वहां होती है जो आसपास के जो एनवायरनमेंट है उसके साथ इंटरेक्ट कर लेती है।
इंटरेक्ट का मतलब है उनके साथ मेल जोल कर लेती है, ठीक है। जो ओपन System होती है वो क्या होती है, जो आसपास के एनवायरनमेंट है उनके साथ क्या कर लेती है, ये इंटरेक्ट कर लेती है, उनके साथ मेल जोल कर लेती है, वही क्या कहलाती है, ओपन System कहलाती है। ओपन System यूजर की जरूरत के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो ओपन System है वो यूजर की जरूरत के अकॉर्डिंग वो अपने आप को क्या कर लेती है, चेंज कर लेती है, ठीक है। जो ओपन System होती है वो यूजर के जरूरत के अकॉर्डिंग अपने आप को क्या कर लेती है, चेंज कर लेती है। क्या कर लेती है, ओपन System यूजर के जरूरत के अकॉर्डिंग, ठीक है, वो अपने आप को चेंज कर लेती है। इसके अतिरिक्त ओपन System क्या करती है, जो इनपुट होती है उसको रिसीव कर लेती है, जो इनपुट होती है उसको रिसीव कर लेती है और जो आउटपुट होती है उसको डिलीवर करने का काम करती है, ठीक है। जो इनपुट होती है उसको क्या कर लेती है, ओपन System रिसीव करती है और जो आउटपुट होती है उसको डिलीवर करती है, ठीक है। तो ये तो हो गई दोस्तों ओपन System के बारे में बात। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं क्लोज्ड System, ठीक है। क्लोज्ड System क्या होती है? जो क्लोज्ड System होती है दोस्तों वो ओपन System के बिल्कुल विपरीत होती है, ये इन्वायरमेंट से दूर होती है, ठीक है। जो क्लोज्ड System होती है वो ओपन System के विपरीत होती है, उसके अपोजिट होती है। ये इन्वायरमेंट से क्या होती है, दूर होती है और इन्वायरमेंट के साथ किसी भी प्रकार से इंटरेक्ट नहीं करती, उनके साथ मेलजोल नहीं बनाती, ठीक है। ये तो हो गई क्लोज्ड System के बारे में। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्लोज्ड System क्या होती है, ठीक है। दोस्तों इसमें मैंने आप लोगों को बताया कि ओपन एंड क्लोज्ड System क्या होती है, ये दोनों System आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं adaptive and non adaptive system के बारे में। एडॉप्टिव System क्या होता है और साथ ही साथ हम सीखने वाले हैं नॉन एडॉप्टिव System के बारे में। तो चलिए हम सबसे पहले जानते हैं एडॉप्टिव System क्या होती है। एडॉप्टिव System क्या होती है? जो एडॉप्टिव System होती है वो ये होती है दोस्तों कि जो समय समय पर अपने आप को प्रकृति के अनुसार, ठीक है, इन्वायरमेंट के अनुसार बदलते रहता है ताकि वो लंबे समय तक जीवित रह सके। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है इंसान और सेकंड जानवर। ये क्या करते हैं, ये समय समय पर अपने जो इन्वायरमेंट है, ठीक है, जो इन्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग समय समय पर चेंज होते रहते हैं, प्रकृति के साथ चेंज होते रहते हैं ताकि वे लंबे समय तक जीवित रह सके। इसके विपरीत दोस्तों जो नॉन एडॉप्टिव System है ये एडॉप्टिव System के जस्ट अपोजिट है। ये अपने आप को इन्वायरमेंट के अनुसार बदलते नहीं रहते, ठीक है, ये अपने आप को इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करते, बल्कि ये क्या करते हैं, वे जिस कंडीशन में है, वो जिस कंडीशन में है उसी कंडीशन में ये लंबे समय तक रहते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा जो भी मशीन होती है या जो भी औजार होती है ये किसी भी प्रकार से इन्वायरमेंट के साथ चेंज नहीं होते रहते, बल्कि ये जिस टाइप के मतलब जिस अवस्था में वो रहते हैं वो उसी अवस्था में ही हमेशा या परमानेंट रूप से बने रहते हैं। ये किसके अंतर्गत आती है? ये आती है नॉन एडॉप्टिव System के अंतर्गत आती है। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट System के बारे में। हमारा जो नेक्स्ट System है वो है permanent and temporary system. Permanent and temporary system. यहां पर दोस्तों आप लोगों को नाम से ही पता चल रहा होगा कि यहां पर परमानेंट आया है और सेकंड क्या है, टेम्परेरी आया है। ठीक है, तो चलिए हम परमानेंट से स्टार्ट कर लेते हैं। परमानेंट System क्या होती है? जैसे कि दोस्तों कुछ वस्तु जो परमानेंट या हमेशा के लिए बनाया जाता है वो किसके अंतर्गत आती है? परमानेंट System के अंतर्गत आती है। ठीक है, जो हमेशा के लिए परमानेंट तौर पर बनाया जाता है वो परमानेंट System के अंतर्गत आती है। इसका मतलब ये नहीं है कि दोस्तों वो कभी नष्ट नहीं होगा, ठीक है, वो भी एक ना एक दिन नष्ट हो जाएगी, लेकिन वो लंबे अवधि तक या लंबे समय तक हम उसको चला सकते हैं। वो किसके अंतर्गत आती है? परमानेंट System के अंतर्गत आती है। ठीक है, तो इसके विपरीत दोस्तों अगर हम बात करें टेम्परेरी System के बारे में, टेम्परेरी जैसे कि कुछ समय के लिए या जुगाड़ आप कह सकते हैं, जुगाड़। ठीक है, तो ऐसा System जिसको हम कुछ समय के लिए या टेम्परेरी तौर पर, टेम्परेरी रूप से कुछ समय के लिए यूज के लिए बनाते हैं वो किसके अंतर्गत आती है? टेम्परेरी System के अंतर्गत आती है। ये कुछ समय के बाद क्या हो जाएगी? ये ऑटोमेटिक अपने आप ही क्या हो जाएगी? नष्ट हो जाएगी। ये तो ऐसे System किसके अंतर्गत आते हैं? टेम्परेरी System के अंतर्गत आते हैं। और वहीं पर अगर हम बात करें परमानेंट System के बारे में तो इसको हम एक लंबे लॉन्ग टर्म, ठीक है, एक लंबे समय तक हम इसको यूज कर सकते हैं। एक लंबे समय तक इसे हम क्या कर सकते हैं? यूज कर सकते हैं। एक लंबे अवधि के लिए इसको हम क्या कर सकते हैं? यूज कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि दोस्तों ये कभी नष्ट नहीं होगी, ठीक है, ये भी एक ना एक दिन अवश्य नष्ट हो जाएगी, जरूर नष्ट हो जाएगी, लेकिन टेम्परेरी की अपेक्षा में हम इसे थोड़ा सा ज्यादा समय या लंबे समय तक हम इसे यूज कर सकते हैं या लॉन्ग टर्म तक हम इसे यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो यही बेसिक डिफरेंट है दोस्तों परमानेंट एंड टेम्परेरी System में। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं नेचुरल एंड मैन्युफैक्चर्ड System. इसमें क्या होता है दोस्तों, नेचुरल, जैसे कि आप लोगों को नाम से ही पता चल रहा होगा, नेचुरल मतलब प्रकृति, ठीक है, जो प्रकृति माँ ने बनाया है वो किसके अंतर्गत आती है? नेचुरल। ऐसा System जिसको प्रकृति ने बनाया है वो किसके अंतर्गत आएगी? जिसको नेचर ने बनाया है वो किसके अंतर्गत आएगी? नेचुरल System के अंतर्गत आएगी। ठीक है, और जो मैन्युफैक्चर्ड System होती है दोस्तों ये क्या होती है? हैंडमेड होती है। ठीक है, मानव इंसान जो मैन्युफैक्चर्ड System है उसमें इंसान क्या करता है? उस चीज को बनाता है। ठीक है, तो नेचुरल में कौन बनाता है? प्रकृति माँ, जिसको हम नेचर भी कहते हैं। और जो मैन्युफैक्चर्ड System है, इसमें जो इंसान खुद अपने हाथों से बनाता है वो किसके अंतर्गत आती है? मैन्युफैक्चर्ड System के अंतर्गत आती है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा इसमें कौन बनाता है? ह्यूमन, ठीक है, किसको? मैन्युफैक्चर्ड System को। और जो नेचुरल है, नेचुरल System है, इसको कौन बनाता है? नेचर बनाता है, नेचर, प्रकृति बनाती है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो System होती है उसको हम क्या कहते हैं? नेचुरल एंड मैन्युफैक्चर्ड System कहते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके जो लास्ट System है वो है deterministic and probabilistic system. Deterministic and probabilistic system क्या होती है इसके बारे में भी हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों जो डिटर्मिनिस्टिक System होती है वो क्या होती है। सबसे पहले हम जानते हैं डिटर्मिनिस्टिक के बारे में। डिटर्मिनिस्टिक की जो System होती है दोस्तों वो क्या होती है? जो आने वाले भविष्य में जो इवेंट्स है, ठीक है, जो भविष्य में इवेंट्स है उसका सही प्रिडिक्शन करना, सही प्रिडिक्शन करना ही क्या कहलाता है? डिटर्मिनिस्टिक कहलाता है। सही प्रिडिक्शन मतलब सही भविष्यवाणी, सही भविष्यवाणी करना ही क्या कहलाता है? डिटर्मिनिस्टिक System कहलाता है, ठीक है। जो भविष्य में होने वाले इवेंट्स है, जो भविष्य में होने वाली घटना है उसका सही प्रिडिक्शन करना, ठीक है, सही भविष्यवाणी करना ही क्या कहलाता है? डिटर्मिनिस्टिक System कहलाता है। इसके विपरीत दोस्तों जो प्रोबेबिलिस्टिक System है इसमें क्या होता है? इसके जस्ट अपोजिट होता है। इसमें जो इवेंट है, जो आने वाले इवेंट्स है उसका सही भविष्यवाणी, ठीक है, नॉट मतलब सही भविष्यवाणी ना करना ही, ना करना इसमें नहीं, ठीक है, इसमें नो मतलब जो आने वाली इवेंट्स है, जो आने वाली जो घटना है उसका सही भविष्यवाणी नहीं करना ही क्या कहलाती है? प्रोबेबिलिस्टिक System कहलाती है, ठीक है, प्रोबेबिलिस्टिक System, ठीक है। ये क्या कहलाती है? प्रोबेबिलिस्टिक System, जिसमें आने वाली इवेंट्स का सही भविष्यवाणी ना कर सके वो क्या कहलाती है? प्रोबेबिलिस्टिक System, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि जो Types of system है, ठीक है, जो Types of system है वो कितने प्रकार के होते हैं, और साथ ही साथ दोस्तों मैं उन सारे प्रकारों के बारे में एक एक करके आप लोगों को डिटेल से बताया। दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आ गया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर शेयर करना भी मत भूलिए। और अगर आप चैनल में नए हैं या पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो आप मेरे YouTube channel target with knowledge onlineclasses को जरूर सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ उसके साइड में बेल का आइकन बना है, उस बेल के आइकन पर भी क्लिक करना मत भूलिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल बस इतना ही, कल फिर एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक ले नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।